हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग स्वागत है आप सबी का हमारे चैनल मैथ इस्टडी में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एलजेब्रा का बेसिक लेवल लाश्ट वीडियो कराने वाले हैं बेसिक लेवल की तो लाइक और शेयर करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना तो देखिए आज की वीडियो में कुछ इस तरी के से आपको जैसे की काफी कोश्चन आपने देखे होंगे जैसे एक मैंने समिकर लिखी AX स्क्वायर प्लस BX प्लस C बराबर 0 और यहां पर पूछ लिया हो सकता इसका महतम मान पूछ है क्या पान इसका महतम मान या हो सकता इसका नियूनतम मान या दूसरा नियूनतम मान दोनों में से कोई सा भी पूछ सकता है महतम का बोलेंगे मैक्जीमम और नियूंतम का बोलेंगे मिनीमम इस तरह के से कुछ भी पूछ सकता है तो दोनों के लिए फॉर्मूला होता वैसे रियल मान तो आप निकालते हैं डिफरेंशियल से लेकिन मैं समझता हूँ differential काफी बच्चे तो छोड़ चुके हैं याद नहीं और कुछ तो ऐसे जिन्होंने देखा ही नहीं कभी तो यहां हम differential नहीं कराने वाले हैं यहाँ पर हम maximum के लिए हैं और minimum दोनों के लिए formula बताने वाले हैं देखें maximum के लिए formula है c plus c plus b square upon या देखें पहले एक line पहली होती से b upon 2 under root a का whole square यह होता formula या आप इसे ऐसे भी उसकर सकते हैं c plus b square upon 2 का square 4 और under root a का square a वैसे ही minimum का formula होता आपका c बरावर minus b upon 2 under root a का whole square equal इसे भी आप change कर सकते हैं c minus b square upon 4a तो देखें दोनों में same ही है बस a की difference है जैसे की नाम है महत्तम यानि जादा होना है महत्तम का मिलब जादा जादा कब होगा जब आप plus लगाएंगे add करेंगे और कम तब होगा जब आप minus करेंगे होना दोनों c में से ही है अब a b c आप समझी सकते हैं कहां से आएंगे x square का गुणांक a है यानि दिहान दखेंगे x की गहाद 2 की गुणा में जो भी है वो a होगा ऐसा ना समझना कि सबसे पहले वाला a होगा ज़रूरी नहीं यह सबसे पहले हो नहीं बलकि जरूरी यह है कि जो X की हद दो के गुड़ा में है वो A है और जो X की गुड़ा में है वो B है और जो बिना X वाला पद है वो C है तो वैसे ही A, B, C के मान निकाल के आप रख सकते हैं तो आप इसका स्क्रिन्शोट ले लें यह दो फॉर्मूले आपको ध्यान देने होंगे यह फॉर्मूलों से आप महत्तम और मिनिमम वैलियो निकालेंगे तो जल्ट से इसकी स्क्रिन्शोट लें और अब हम कोस्चन पर आते हैं तो देखिए मैं आपको पहला कोस्चन कराता हूँ इसे रफ करता हूँ पहले और यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर पहला कोस्चन क्या होने वाला है यहाँ पर सबसे पहला कोस्चन है कि आपका देखिए समिकान है X square remo 1 X square पिलस X पिलस 1 बराबर 0 समिकान यह दे रखिए और आपसे यहाँ पूछ लिया है minimum 1 minimum मतलब minimum minimum value पूछी यानि minimum तो देखे minimum का formula आपको याद होगा minimum के लिए आप क्या करेंगे formula है आपका c minus b square upon 4a यही है न formula अब value रखेंगे c c की जगापर क्या है 1 इतना आपको धियान लखना है के a b c क्या है यहाँ पर सबसे पहले a a कहा मिलेगा x square की गुणा में अब x square की गुणा में क्या है कुछ नहीं है कुछ नहीं है तो 1 तो जरूर होगा वैसे ही x की गुणा में b मिलेगा x की गुणा में भी कुछ नहीं है तो 1 यहाँ भी होगा 1 और C की जगह पर 1 आपको डारेक्ट दीखी रहा है यानि तीनों की value 1 है C की value 1 minus B square 1 1 का square हो गया into 4 A की value फिर 1 तो होगा 1 minus 1 का square 1 upon 4 बंजा 4 LCM लेंगे यहाँ पर 4 LCM आगा तिरसी multiple होगे 4 इकन 4 minus 1 4 में से घटेगा 3 बटा 4 राइट आजाएगा आपका यहाँ पर minimum यानि निवन्तम value कितनी आएगी 3 बटा 4 तो screenshot ले सकते हैं आप इसका काफी आसान question है कि अवल formula ध्यान देना है और maximum value या minimum value कैसे निकालते हैं और आगे कुछ question देख लेजिए तो चलिए next question की तरफ चलते हैं next question तो next question में next समी का क्या question है आपका देख लेते हैं next है आपका x square plus 2x plus 9 x square plus 2x plus 9 equal than 0 और पूछ ले आप से minimum अब एक बात और ध्यान लखेंगे ऐसा नहीं है कि किसी एक ही समीकर में आपको minimum और maximum दोनों value पूछ लेगा नहीं एक ही पूछेगा या तो minimum या maximum तो देखिए आपर minimum ही बताने है आपको तो minimum के लिए फिर आपको वही formula लगाना c minus b square upon 4a c की value रखेंगे 9 minus b की value रखेंगे 2 तो 2 का square हो जाएगा यह square ली लीजिए upon में 4 into a की value 1 यहां देखेंगे x square के साथ कुछ नहीं है तो 1 यहां हुआ आपका 9 minus 2 का square 4 upon 4 बन जा 4 4 से 4 cancel ही आया 1 तो यह आगे 9 minus 1 और कितना हुए 9 minus 1 8 तो minimum value कितने आगे आपकी यहां पर 8 आपकी नियुंतम value यहां पर 8 हो गई और अब next question की तरफ चलते हैं इसका screenshot ले लीजिए तो next question क्या होने वाला देखिए यहां पर इसे रफ करता हूँ मैं next question और भी बहतरीन question होने वाला है तो चलिए यहां पर next question की तरफ चलते हैं और next question आपके सामने लिखने वाले हम देखिए question है 4x square minus 2x और प्लस 5 यह सम एकन दे रखिए और यहां भी क्या पूछले आपसे minimum value तो minimum के नहीं है तो फिर वही formula minimum value बरावर cc कितना 5 minus b square तो b है 2 2 का square करेंगे 4 upon 4 into a a की value है 4 तो 4 से 4 cancel यह बचागा 5 minus 1 upon 4 upon में 1 मान के lc हम लेंगे 4 तिरशी multiply होगी 5 4 यानि 5 चोग 20 minus 1 20 में से एक घटाएगा तो 19 बटा 4 तो right answer होगे आपका 19 बटा 4 नियूंतम value अब यहां पर next question थोड़ा सा change है उसे देख लेते हैं इसकी इंशोट ले लीजिए आप सभी question कर लेते रहें और अब next question पर चलते हैं next question में थोड़ा सा change दिया है आपको पूछा तो minimum value हुई है तो question क्या आपका x-2 into x-9 x-2 into x-9 और यहां भी क्या पूछ लिया गया आपसे minimum value तो क्या करेंगे यहां समीकार नहीं दी हमें तो पहला काम हमारा है समीकार बनाना तो इसकी अंदर multiply करेंगे यहांनी x की x से होगी तो बनेगी x की power 2 फिर x की 9 से करेंगे तो minus 9x 2 की x से करेंगे तो minus 2x और 2 की 9 से करेंगे दो नम 18 minus minus plus और समीकार सही रूप आ जाएगा इसका x square 9x minus का 2x minus का जुड़ जाएगे minus का 11x plus 18 समीकार का रूप आ गया सही अब minimum value निकालेंगे आप formula वही रखेंगे c c कितना है 18 minus b square तो b आपका 11 11 का square करेंगे 121 121 upon 4 into a तो 4 into a की value है 1 तो यहां पर कितना हुआ 18 minus 121 बटा 4 4 LC हम ले ले लेंगे आप तिरिशे multiply होगे 18 चोग 72 minus 121 यहां पर घटाएंगे तो हम बचागा minus का 49 बटा 4 तो right answer आपका minus 49 बटे 4 हो जाएगा काफी अच्छा question था यह आप इसका भी screenshot ले सकते हैं और अब next question के दरब चलते हैं next question क्या होने वाला है अब तक हमने minimum के question किये और अब maximum के question करने वाले हैं तो देखिए maximum का question देख लेते हैं maximum का question समिकर्ण दे रखिए आपको minus 8x square minus 8x square plus 2x plus 7 equal than 0 और पूछ लिया गया है maximum यहाँ पर maximum तो देखिए एक छोटी सी पैचान याद रखना mostly 99% अगर maximum पूछेगा तो x square वाली value minus की जरूर होगी तो चलिए आप maximum value निकालते हैं यहाँ पर तो maximum का formula आपको याद होगा c, c कितना है 7 और यहाँ लेते हैं plus बस एक ही difference है बीच में plus होगा maximum में और minus होगा minimum में तो 7 plus b square तो b तो 2 है 2 का square 4 upon में 4 into a 4 into a कितना है a है यहाँ पर 8 तो देखिए 4 से 4 cancel हुआ तो यहाँ पर आगया 7 plus 1 upon 8 इससे आप LCM लेंगे इसके उपन मन लेकर तो LCM है आठ तिरशी multiple होगे आठ सत्य 56 पिलस एक इकन एक 56 और एक 57 बटे 8 राइट आंसर हुआ आपका 57 बटे 8 यह आपकी maximum यानि महत्तमान हुआ और अब next question और देख लेते हैं महत्तमान से related तो देखें यहाँ पर काफी आसान है महत्तमान निकलना आप अगर थोड़ा से भी सही धंग से सही तरीके से समझेंगे तो महत्तमान बहुत आसान है और आप स्क्रिंशोट ले लिया होगा आपने तो हम इसे रफ करते हैं और next question और देख लेते हैं आपका क्या कराने वाले हैं तो next question ने maximum value ही पूछा है उसमें भी समीकान है आपकी 5 plus 20x 5 plus 20x minus 4x square यह समीका है और यहाँ पर भी maximum value पूछी है देखी जैसा कि मैंने आपको शुरू में पताया था कि यह जिरूरी नहीं ए सबसे पहले वाला होगा बलकि जिरूरी क्या है कि ए आपका x square की गुणा वाला होगा तो अगर धेखें यह यह क्या है ना तो हिहाँ x square है और यहाँ x है तो x का मतलब यह b की value है और x square लाउस्ट में तो इसका मतलब a की value 4 है तो यह ध्यान देंगे इस बात पर इसे आप सीधा करके लख लीजिए यानि माइनस 4X स्क्वाइर पहले पिलस 20X और पिलस का 5 अब यह इसका सही रूप हो गया सही रूप हो गया तो A यह है B यह है और C यह है इस बात का जादा ध्यान देना है आपको अब आपसे Maximum Value पूछी है तो Maximum का Formula आपका C C है 5 पिलस B स्क्वाइर यानि B है 20 और 20 का स्क्वाइर करेंगे तो 400 बटे में 4 इंटू A A की Value है 4 आप यह नहीं सोचे माइनस नहीं लिया पीछे भी किया मैने माइनस इसलिए नहीं लिया आपको जब Formula लिखाया था तो उसका Whole Square लग रहा था Whole Square खुलने के बाद यह Formula निकल का आया था तो Whole Square से माइनस सारी खतम हो जाते है इसने हम माइनस नहीं लेंगे अब देखिए हैं 4 चोग 16 हुआ इस 16 से काटेंगे उपर वाला तो इकटेगा 25 बार तो इहां आयेगा 5 पिलस 25 दोनों को जोलेंगे तो आजाएगा 30 Maximum यानि महत्तम मान कितना आजाएगा यहाँ पर 30 तो यह यहाँ पर यह कोश्चन पूरा हुआ यहाँ पर इसका Maximum मान यह महत्तम मान 30 आया है अगर आपने डंग से अच्छे तरीके से समझा है समझा भी है और अगर formula याद है तो आप आसानी से इसे बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो आज की वीडियो हम यहीं पर रोकने वाले हैं एक कोश्चन आपको homework देते हैं इसे मैं रफ कर देता हूँ इसका screenshot ले लीजिए और अब homework question की तरफ चलते हैं homework देते हैं आपके लिए घर से करना आपको और comment में उसका answer बताना है तो देखें यहाँ पर hw है minus 2x square और plus 12x plus 6 plus 12x plus 6 यह समिकान दे रखें और यहाँ पर भी आपसो आपसे पूछा गया maximum या महतमान तो आपको यह घर से करना है महतमान बताना है और comment में इसका answer देना है तो चलिए यहाँ पर यह basic video आज यहाँ पर final होती है और कल आपको question कराने वाले हैं हम आपको कल की video में book से question कराएंगे और आप जादा सतर्क रहे UPSI का notice आ चुका है तक बन रहेंगे इससे आप जल्द से जल्द चैलन सब्क्राइब कर लीजिए और अपने सभी दोस्तों को share कर दीजिए यहाँ पर हम पूरा course कराएंगे UPSI से related math का पूरा course कराएंगे तो हमारा चैनल सब्क्राइब करादीजिए अपने सभी relation में दोस्तों को तो आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना